नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, सपने वो नहीं होते जो रात को सोने पर आते हैं, सपने वो होते हैं जो रातों में सोने नहीं देते। आज का हमारा ये वीडियो ट्रिब्यूट है उस महापुरुष को जिन्होंने ये इंस्पिरेशनल शब्द कहे थे, डॉक्टर APJ Abdul Kalam, जिनका पूरा जीवन ही इंस्पिरेशन से भरा हुआ है। आज हम उन्हीं की ऑटोबायोग्राफी wings of fire से आपके साथ उनके जीवन के कुछ ऐसे किस्से शेयर करेंगे जो ऐसी लर्निंग से भरे हुए हैं कि किसी भी डायरेक्शनलेस को डायरेक्शन और होपलेस को होप दे सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आइलैंड टाउन रामेश्वरम में डॉक्टर kalam का जन्म हुआ। डॉक्टर kalam को बचपन से ही आकाश के रहस्यों और पक्षियों के उड़ने में बड़ी दिलचस्पी थी और वो भी आकाश में उड़ना चाहते थे। उनके पिता जैनुलाब्दीन और उनकी माता आशियामा ज़्यादा पढ़े लिखे हुए नहीं थे और ना ही उनके पास ज़्यादा पैसे थे। अब सोचने वाली बात यह है कि छोटे से टाउन में रहने वाले और इतने साधारण से परिवार में जन्मे हुए डॉक्टर kalam कैसे देश के सबसे बड़े scientist और फिर बाद में president ऑफ india भी बने। kalam साहब अपनी ऑटोबायोग्राफी के शुरू के चैप्टर्स में इसका कारण बताते हैं, जो कि इस बुक से हमारी पहली लर्निंग भी है। When you intensely desire something, entire universe helps you in achieving it. Doctor Kalam कहते हैं कि वैसे तो उनके माता पिता बहुत पढ़े लिखे नहीं थे, पर इसके बावजूद उन्होंने उनके सपने पूरे करने में उनकी पूरी मदद की, क्योंकि अपने पिता से उन्होंने ऑनेस्टी और सेल्फ डिसिप्लिन और अपनी माता से उन्होंने काइंडनेस की बहुत इंपॉर्टेंट क्वालिटी सीखी। उनके दोस्त जलालुद्दीन, जो कि उम्र में उनसे 15 साल बड़े थे और बाद में उनके बहनोई भी बने, उनका उनके सपना साकार करने में बड़ा हाथ था। जलालुद्दीन ने kalam साहब का इंटरेस्ट बुक्स की तरफ लगाया और बहुत लिमिटेड स्कूलिंग होने के बावजूद वो उन्हें latest scientific discoveries, contemporary literature और मेडिकल साइंस में हो रही अचीवमेंट्स के बारे में बताते थे, जिसकी वजह से kalam साहब अपने छोटे टाउन की गलियों के बीच रहते हुए भी बाहरी दुनिया में हो रही बड़ी बड़ी चीज़ों के बारे में अवेयर रहते थे। और फिर डॉक्टर kalam बताते हैं अपने एक टीचर इदरई के बारे में, जिन्होंने डॉक्टर kalam की life को एक मीनिंगफुल डायरेक्शन दी। जब डॉक्टर kalam 15 साल के थे तो इन्हीं टीचर ने उनके आत्मविश्वास को बढ़ाया। उन्होंने विश्वास दिलाया कि कैसे एक कम पढ़े लिखे माँ बाप का बच्चा भी अपने जीवन में वो सब कर सकता है जिसके वो सपने देखता है। और उस टीचर की कही बात kalam साहब ने बाद में सच भी करके दिखाई। तो दोस्तों, जरूरत है बस किसी भी चीज को पाने की इंटेंस डिजायर की, बड़े ड्रीम्स रखने की। फिर चाहे आप अमीर हैं या गरीब, आपके परिवार के लोग पढ़े लिखे हैं या अनपढ़, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। किसी ना किसी तरीके से आपके एनवायरनमेंट में आपको वो लोग, वो इंस्पिरेशन, वो सपोर्ट मिल ही जाएगी जो आपके इंटेंस डिजायर को या आपके बड़े सपनों को सच करने में आपकी मदद करेगी। So when you intensely desire something, entire universe helps you in achieving it.
स्कूल की पढ़ाई खत्म करने के बाद डॉक्टर kalam ने मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से ग्रेजुएशन की। ग्रेजुएशन के बाद डॉक्टर kalam के पास दो एम्प्लॉयमेंट्स की अपॉर्चुनिटीज आई। एक थी senior scientific assistant in directorate of technical development and production air, ministry of defence, और दूसरी थी उनके बचपन के उड़ने के सपने की selection in Indian air force. दोनों के इंटरव्यू एक ही हफ्ते में दिल्ली और देहरादून में शेड्यूल थे। उनका सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट का इंटरव्यू बहुत अच्छा हुआ और वहां पर उनका सिलेक्शन भी हो गया। पर एयरफोर्स के सिलेक्शन के इंटरव्यू में जहां पे ज़्यादा फोकस पर्सनैलिटी और फिजिकल फिटनेस पे था, वहां पे 25 कैंडिडेट में से 9वें नंबर पे आए, जबकि सिलेक्शन सिर्फ 8 कैंडिडेट्स का ही होना था। मतलब उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। इस बात ने उन्हें उस दिन बहुत ही ज़्यादा दुखी कर दिया, क्योंकि बचपन से वो जिस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने के बारे में सोचते आए थे, आज वो अपॉर्चुनिटी उनके हाथों से निकल गई। उसी दुखी मन के साथ डॉक्टर kalam अपने मन में चल रहे कई सवालों का जवाब ढूंढने के लिए ऋषिकेश में स्थित शिवानंद आश्रम पहुंचे, जहां पे उन्हें स्वामी शिवानंद मिले, जिनको उन्होंने एयरफोर्स में सिलेक्शन ना होने और अपने बचपन का सपना टूटने के बारे में बताया। कुछ ही मिनटों में स्वामी शिवानंद ने डॉक्टर kalam के सारे डाउट्स खत्म कर दिए। उन्होंने कहा कि अगर तेरे अंदर उड़ने की इंटेंस डिजायर है तो कोई तुझे उड़ने से नहीं रोक सकता, पर शायद तेरे सपनों का रास्ता एयरफोर्स पायलट की राह से नहीं जाता। इस फेलियर को भूलकर आगे बढ़ और खोज कि कैसे तू अपने सपने सच कर सकता है। इसके बाद डॉक्टर kalam ने पूरे मेंटल पीस के साथ DTD&P air join किया और लग गए मेहनत करने ताकि अपने सपने सच करने की मंजिल तक पहुंच सके। यहां मिलती है हमें डॉक्टर kalam की life से दूसरी learning, path to your dreams is zigzag, filled with failure and difficulties, embrace it with peace. दोस्तों, अब बात है 1969 की। kalam साहब DTDP air से Indian committee for space research में पहुंच गए थे, जो कि india में स्पेस रिसर्च एक्टिविटीज के लिए बनाई गई ऑर्गेनाइजेशन थी। उस समय सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, जिन्हें यूज किया जाता है अर्थ की ऑर्बिट में सैटेलाइट प्लेस करने के लिए, ताकि उनका इस्तेमाल earth observation, navigation, communication, weather information और बहुत सी और इंफॉर्मेशन जानने के लिए किया जा सके। उस समय ये एक्टिविटी भारत की पहुंच से बहुत दूर और बस अमेरिका और फ्रांस जैसे डेवलप्ड नेशंस के रीच में थी। उसी समय डॉक्टर विक्रम साराभाई, जिनको father of Indian space programme माना जाता है, ने डॉक्टर kalam को इंडियन टेक्नोलॉजी और कंपोनेंट्स के साथ सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल और सैटेलाइट तैयार करने और फिर उन्हें अर्थ की ऑर्बिट में लॉन्च करने के प्रोजेक्ट का लीडर अपॉइंट किया। वो काम जो रिसोर्सेज से भरे डेवलप्ड नेशन कर रहे थे, उसे india में करना बहुत चैलेंजेस से भरा हुआ था, पर डॉक्टर kalam के लिए तो ये उनके सपनों को साकार करने का प्रपोजल था, जो उन्होंने बहुत खुशी से एक्सेप्ट किया। और फिर करीबन 10 साल कड़ी मेहनत की, अपना घर परिवार सब छोड़ के, जितने भी फेलियर आए उनका सामना करके, और फिर उठ के 18 जुलाई 1980 को india के पहले सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल SLV-3 ने india में ही बने रोहिणी सैटेलाइट को लो अर्थ ऑर्बिट में एंटर करवाया और बस कुछ उन देशों की लिस्ट में शामिल हो गए जिनके पास ये कैपेबिलिटी थी।
इसके बाद 1982-83 से 2008 तक डॉक्टर kalam की लीडरशिप में ही एक और महत्वपूर्ण project integrated guided missile development programme को भी अंजाम दिया गया। इस प्रोजेक्ट के दौरान डॉक्टर kalam की लीडरशिप और कड़ी मेहनत ने भारत को अग्नि, पृथ्वी, त्रिशूल, आकाश, नाग जैसे स्ट्रेटेजिक मिसाइल सिस्टम दिए, ऐसे मिसाइल सिस्टम जो पहले सिर्फ वेस्टर्न वर्ल्ड की रीच में ही माने जाते थे। तो दोस्तों, यहाँ डॉक्टर kalam की life से हमें एक तीसरी लर्निंग भी मिलती है कि most important quality which you should possess to make your dreams true is perseverance. छोटे शहर रामेश्वरम से मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस तक पहुंचने तक और फिर SLV, satellite और स्ट्रेटेजिक मिसाइल सिस्टम लॉन्च करने में उनको बहुत से फेलियर्स और डिफिकल्टीज का सामना करना पड़ा, पर वो हार ना मानकर बस आगे बढ़ते गए और अपने सभी सपनों को सच कर गए। इन सारी उपलब्धियों के लिए डॉक्टर kalam को पद्म भूषण, पद्म विभूषण और भारत के highest civilian award Bharat Ratna से सम्मानित किया गया और वो भारत के राष्ट्रपति भी बने। तो दोस्तों, ये थे कुछ किस्से डॉक्टर kalam की कहानी से, उनके एक साधारण से शहर में साधारण से परिवार में पैदा होने से राष्ट्रपति बनने तक, और उन किस्सों में छुपी अमूल्य लर्निंग्स जिसको कोई भी अपने जीवन में अपनाकर अपने सपनों को भी पंख लगा सकता है। आप लोग डॉक्टर kalam की ऑटोबायोग्राफी ज़रूर पढ़ें, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में अवेलेबल हैं। अगर आप खरीदना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आज ही खरीदें। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया। इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हम फिर लौटेंगे एक और पावरफुल स्टोरी के साथ। तब तक के लिए अलविदा।